कई हफ़तों से दीपक ठाकुर ने अपने हाथ में बैंडेज पहनी हुई है जी हाँ दीपक ठाकुर अपने हाथ से उस बैंडेज को उतार ही नहीं रहे है वहीं आपको बता दें कि अब सोशल मीडिया पर दीपक का मजाग बनाया जा रहा है लोगों का कहना है कि दीपक के हाथ पर जो चोट लगी है शायद उसका कोई on off बटन है टास्क शुरू होते ही दर्द off हो जाता है और टास्क खतम होते ही दर्द on क्योंकि जब जब दीपक टास्क में होते हैं तो वो अपने हाथ से handband उतार देते हैं और फिर टास्क परफॉर्म करते हैं तब दीपक का राइट हैंड हिलता भी है काम भी करता है और दीपक उस हाथ से लड़ाई करने के लिए भी उतारू रहते हैं जरा देखिए सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही ये दो तस्वीरें पहली तो जसमें दीपक ने अपने राइट हैंड को उपर की तरफ उठाया हुआ है और वो हाथ से इशारा कर रहे हैं और दूसरी तस्वीर हो कि जैसे ही दीपक को एहसास हुआ कि उनके तो इस हाथ में चोट है वैसे ही दीपक ने वापस इस बैंडिट को पहन लिया वही सल्मान भी दीपक की ममी से ये साफ साफ केह चुके हैं कि दीपक के हाथ को अब कुछ भी नहीं है दीपक यूँ ही घर में बैंड पहन कर घूम रहा है वेल दीपक ठाक और अब सिंपथी कार्ड काम नहीं करेगा माना कि आपके हाथ पर चोट लगी थी लेकिन अब ये जग जाहिर है कि आपका हाथ ठीक हो चुका है फाइनल कार्ट एंटेटेंमेंट डेस्ट